नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल जियो News में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें। तो दोस्तों, आइए जानते हैं आज के मुख्य समाचार। सख्त होंगे ट्रैफिक नियम, rajya sabha में मोटर व्हीकल संशोधन बिल पास। जी हां दोस्तों, rajya sabha में मोटर व्हीकल संशोधन बिल वोटिंग के बाद पास कर दिया गया है। बिल के पक्ष में 108 और विपक्ष में 13 वोट पड़े हैं। यह बिल loksabha से पहले ही पारित हो चुका है। बिल में मोटर व्हीकल एक्ट को और सख्त बनाने के प्रावधान शामिल हैं। इसके अलावा ट्रैफिक नियम को तोड़ने पर ज्यादा जुर्माना लगाने के प्रावधान इस बिल में शामिल किए गए हैं। शराब पीकर के गाड़ी चलाने पर अब 2000 की बजाय 10,000 रुपये जुर्माना किया जाएगा और थर्ड पार्टी प्रीमियम को जरूरी बनाने को भी इस बिल में शामिल किया गया है। सड़क सुरक्षा के जुड़े कई पहलुओं को इस बिल में भी जगह दी गई है और अब हिट एंड रन मामले में मौत होने पर 2 लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाएगा, जो पहले 25,000 था। नितिन गडकरी ने कहा है कि अब मोबाइल फोन के जरिए टोल दिया जा सकता है और साथ ही फास्ट टैग की लगाया जाएगा, किसी को टोल पर रुकना नहीं पड़ेगा। इस सुविधा केंद्र बगैर कोई पैसा लिए राज्यों को देने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा है कि ट्रांसपोर्ट पॉलिसी के लिए राज्यों का अनुबंध कानून है, झूठी बात मैं करता नहीं, जो सपने दिखाए हैं वह पूरा करूंगा, नहीं कर पाया तो आप जरूर सवाल उठाए। मंत्री ने कहा है कि मैंने तो यह प्रिंटिंग गलती तक के लिए माफी मांग ली है। धौल कुआं से मानेस तक के लिए स्काइबर लाने तक जा रहे हैं। जो 265 होगी यह भारत सरकार की कंपनी ही बनाएगी। डीजल की जगह हवा में चलने वाली बस में जाए, जिसमें से डीजल कम लगेगा और आराम से बैठ करके जाएंगे। उन्होंने कहा है कि इस कानून से हर राज्यों को एक पैसा भी नहीं लेने वाले हैं। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि मिडिल क्लास और नौकरी पेशा लोगों को मिल सकती है टैक्स में बड़ी राहत, रिपोर्ट हो रही है तैयार। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार आम जनता को राहत देने की तैयारी में है। इस बार प्रधानमंत्री narendra modi समाज के उस वर्ग को टारगेट कर रहे हैं जो देश में टैक्स का एक हिस्सा चुकाता है। अगर वित्त मंत्रालय टैक्स पर बनी टास्क फोर्स की शिकायतें मान लेती है तो मिडिल क्लास को टैक्स में खासी राहत मिल सकती है। वित्त मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक 2.5 लाख रुपए से 10 लाख रुपए तक का सालाना आमदनी वालों को सिर्फ 10% टैक्स का प्रावधान हो सकता है। फिलहाल 5 लाख की आमदनी तक टैक्स में छूट मिलती है, जिससे बढ़ाकर के 6.5 लाख रुपए किया जा सकता है। वित्त मंत्रालय के एक अधिकारी के नाम नहीं खोलने की शर्त बताया है। डायरेक्ट टैक्स कोड यानी डीटीसी के आने वाले भारत के सबसे बड़े प्रत्यक्ष कर सुधारकों में से टैक्स पेयर्स को चार विभिन्न टैक्स स्लैब में बांटा जा सकता है, जिसमें से भत्तों में कटौती के साथ स्टैंडर्ड कटौती को बढ़ाने का रास्ता अपनाया जा सकता है। 20 फीसदी के स्लैब के दायरे में 10 लाख रुपए से 20 लाख रुपए तक की सालाना आमदनी वाले लाए जा सकते हैं। 30 फीसदी का स्लैब 20 लाख रुपए से 2 करोड़ रुपए की आमदनी वाले पर लागू हो सकता है। रिपोर्ट में सबसे ऊंचा 35 फीसदी टैक्स स्लैब सुपर चीर यानी कि 2 करोड़ रुपए से अधिक आमदनी पर लगाने वाले यह सुझाव दे सकता है। नए टैक्स ढांचे के मुताबिक पूरे टैक्स छूट 5 लाख रुपए से बढ़ाकर के 6.5 लाख रुपए तक की जा सकती है। इस बदलाव से सरकारी खजाने को करीबन पैंतीस हजार करोड़ रुपए तक का नुकसान हो सकता है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि घाटी में युवाओं को बीच बढ़ा BJP का क्रेज, पार्टी ने एक माह में सवा लाख नए सदस्य बनाए। जी हां दोस्तों, BJP ने घाटी में अपने सदस्यता अभियान के जरिए पकड़ बनाने की कोशिश शुरू कर दी है। पार्टी ने जुलाई माह में सवा लाख नए कार्यकर्ताओं को संगठन में जोड़ा है। BJP ने कई बड़े नेताओं कश्मीर में डेरा जमाए हुए हैं। युवाओं को पार्टी से जोड़ करके सदस्यता अभियान को गति प्रदान कर रहे हैं। उधर पार्टी में शामिल होने वाले कार्यकर्ताओं का कहना है कि BJP एकमात्र पार्टी है जो घाटी में विकास और शांति ला सकती है। पार्टी ने राज्य में 17 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा है। BJP ने कश्मीर में जो सवा लाख नए सदस्य जोड़े हैं वह अपने आप में एक रिकॉर्ड है। घाटी में अपने पहली बार BJP का क्रेज देखने को मिल रहा है। पार्टी की लोकप्रियता युवाओं के बीच बढ़ रही है। पार्टी अपने इस सफलता का जश्न 15 अगस्त को मनाने की तैयारी में है और हाल ही में संपन्न हुए loksabha चुनाव में BJP को जम्मू कश्मीर में 17 लाख वोट मिले थे। अभी तक घाटी में BJP काफी कमजोर रही है, लेकिन अब पार्टी इस क्षेत्र में संगठन को मजबूत करने के इरादे से सदस्यता अभियान चला रही है। गौरतलब है कि पार्टी ने 6 जुलाई को BJP का सदस्य अभियान शुरू किया था। यह अभियान 11 अगस्त तक जारी रहेगा। इसी बीच पार्टी के चुनाव के लिए भी तैयारियां शुरू कर दी है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि दिल्ली वालों को केजरीवाल सरकार की सौगात, अब 200 यूनिट बिजली के लिए देने होंगे 408 रुपए। जी हां दोस्तों, दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने आम लोगों की बड़ी राहत देते हुए बिजली दरों की कटौती की है। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा है कि अब 200 यूनिट के लिए सिर्फ 408 रुपए देने होंगे। उन्होंने कहा है कि दिल्ली में दो सौ, 2010 में 200 यूनिट बिजली के दाम पाँच सौ उनचालीस रुपए थे, 2013 में 928 रुपए और 2018 में 660 रुपए हो गए और आज के बाद यह 408 रुपए हो जाएंगे। इसीलिए हो सकता है क्योंकि आपने ईमानदार सरकार चुनी है। सिसोदिया ने कहा है कि दिल्ली में जब 200 यूनिट बिजली 408 रुपए में दी जा सकती है तो फिर नोएडा, गाजियाबाद में 1310 रुपए में क्यों नहीं दी जा सकती है। उन्होंने कहा है कि दिल्ली के लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि पिछले पांच साल से दिल्ली में बिजली के रेट नहीं बढ़े। आज दिल्ली अकेला ऐसा राज्य है जहां बिजली की रेट बढ़ नहीं है और घटे ही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि दिल्ली में अगले साल की शुरुआत में विधानसभा चुनाव होने हैं। इसमें पहले बिजली के दर में कटौती की गई है। मनीष सिसोदिया ने दिल्ली की बिजली दरों की तुलना गुरुग्राम, नोएडा, गाजियाबाद, मुंबई और अजमेर से की है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि अक्टूबर में बंद हो जाएगा एयर इंडिया का 35 साल पुराना सितारा होटल सेरोट। जी हां दोस्तों, दिल्ली के मशहूर सरकारी होटल सेरोट को 30 नवंबर तक दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड यानी डायल के हवाले किया जाएगा। इसके लिए 31 अक्टूबर तक इसे पूरी तरह खाली करना होगा। एयर इंडिया को बेचने पर आमादा सरकार, जो अब एयर इंडिया के खरीदार नहीं मिले तो अब सरकार ने फैसला किया है कि वो एयर इंडिया के अंगों को भी एक एक करके बेचेगी। इसी क्रम में अब नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने फैसला किया है कि एयर इंडिया के दिल्ली एयरपोर्ट स्थित 375 कमरों में भव्य सेरोट होटल को बंद कर दिया जाएगा। डायल इसे तोड़ना पार्किंग बना जाएगा। दरअसल एयर इंडिया को 300 करोड़ रुपए का बकाया। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि छोटे दुकानदारों को मिला बड़ा तोहफा, मोदी सरकार पूरी की तैयारी। जी हां दोस्तों, छोटे दुकानदारों को हर साल रजिस्ट्रेशन का रेगुलर कराने के झंझट से जल्द छुटकारा मिलने वाला है। सीएनबीसी आवाज को सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक केंद्र की मोदी सरकार देश में वन टाइम लाइसेंस देने की नीति का जल्द ऐलान कर सकती है। इसके तहत एक बार रजिस्ट्रेशन कराने पर एक मुफ्त 10 साल तक का लाइसेंस मिलेगा। अभी अलग-अलग बिजनेस के लिए अलग-अलग कानून के तहत रजिस्ट्रेशन कराना होता है। इसके लिए one country one time registration की पॉलिसी का ऐलान होगा। आपको बता दें कि मोदी सरकार की क्या है पूरी तैयारी। जी हां दोस्तों, अब छोटे दुकानदारों और बिजनेस के लिए वन टाइम लाइसेंस मिलेगा। इसका मतलब साफ हो जाएगा कि आपको हर साल लाइसेंस रिन्यू नहीं कराना होगा। एक बार रजिस्ट्रेशन कराने पर एक मुफ्त 10 साल तक का लाइसेंस मिलेगा। जी हां दोस्तों, मौजूदा समय में अलग-अलग बिजनेस के लिए अलग-अलग कानून के तहत रजिस्ट्रेशन कराना होगा और मौजूदा कानून शॉप एंड एग्जीबिशन एक्ट के तहत लगभग 2 दर्जन रजिस्ट्रेशन कराने होते हैं।